हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं top five best 5G smartphone under 25 के की। काफी सारे न्यू स्मार्टफोन यहाँ पे लॉन्च हो रहे हैं मार्केट में और काफी कंपटीशन बढ़ चुका है और काफी कंफ्यूजन भी यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। हमने काफी रिसर्च और एनालिसिस के बाद आपके लिए top five best 5G smartphone select किए हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो का एंड तक देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर फाइव की। नंबर फाइव पे हमारी लिस्ट में आता है Redmi Note 12 Pro 5G। काफी टाइम हो गया इस फोन को लॉन्च हुए, बट अभी भी ये काफी अच्छा यहाँ पे स्मार्टफोन निकल के आता है। 22,000 की रेंज में आपको मिलने वाला है और इसमें आपको थ्री वेरिएंट यहाँ देखने को मिलेंगे। अगर मैं बात करता हूं इसकी डिस्प्ले की, यहाँ पे आपको 6.67 इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आने वाला है। और इसमें आपको 10 बिट डिस्प्ले देखने को मिलेगा और इसके साथ साथ आपको गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगा। और आप आउटडोर में भी अगर इसका यूज करते हैं तो आपको अच्छा खासा ब्राइट डिस्प्ले यहाँ देखने को मिलेगा। 900 निट्स का ब्राइटनेस लेवल भी आपको देखने को मिलेगा और इसके साथ साथ आपको साइड माउंटेड फिंगर स्कैनर भी यहाँ देखने को मिलेगा और इसका display H D R ten plus को भी सपोर्ट करता है। हालांकि नेटफ्लिक्स में देखने को नहीं मिला, यूट्यूब में ही देखने को मिला और वो भी अच्छे से काम नहीं करता। और इसमें आपको ग्लास बैक देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें इसकी बैटरी की, यहाँ पे भी आपको 5000 थाउजेंड एमएच का battery plus 67 watt fast charging के साथ ये स्मार्टफोन आता है और इसके बॉक्स में आपको type A to type C charging cable भी देखने को मिलेगी। बैटरी बैकअप भी आपको अच्छा मिलने वाला है और चार्जिंग स्पीड भी आपको 67 वोट चार्जर यहाँ पे मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं इसके कैमराज की। रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा ओएस के साथ आने वाला है और सोनी का सेंसर है ये। प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड आपको मिलने वाला है, प्लस 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा यहाँ देखने को मिलता है। और अगर मैं इसके सेल्फी कैमरा की बात करता हूं तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलेगा। आपको रियर कैमरा से काफी अच्छी फोटो यहाँ देखने को मिलेगी। कलर वगैरह यहाँ अच्छे देखने को मिलेंगे और डायनेमिक रेंज भी अच्छे से बैलेंस कर लेता है। इवन लो लाइट में भी आपको अच्छी फोटो यहाँ मिलने वाली है, बट जो इसका सेल्फी कैमरा है वहां से आपको डिसेंट फोटो ही देखने को मिलेगी। अगर मैं बात करूं इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की, आप रियर कैमरा से 4K वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाएंगे 30 एफपीएस पे। और अगर सेल्फी कैमरा से बात करता हूं तो यहाँ पे आपको 1080p 60 एफपीएस की रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगी। बट जो ओआईएस है, ईएस है, यहाँ पे जो काम करेगा वो आपका 1080p 30 एफपीएस पे ही अच्छे से काम करेगा। ओवरऑल में आपको वीडियोग्राफी भी काफी स्टेबल यहाँ देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं इसके मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के बारे में। यहाँ पे आपका मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी अच्छा होने वाला है क्योंकि इसका एमोलेड डिस्प्ले के साथ साथ आपको स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिलेगा और इसमें आपको डोल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। 3.5 का जैक यहाँ देखने को नहीं मिलेगा और नॉइस कैंसिलेशन माइक यहाँ देखने को मिलेगा। और अगर मैं बात करूं इसके वेट की तो आपको अप्रोक्सीमेट 187 ग्राम के करीब यहाँ वेट देखने को मिलेगा। जैसा कि 5G स्मार्टफोन है, आपको 10 5G बैंड का भी यहाँ सपोर्ट देखने को मिलेगा। इंडिया में जितने भी 5G बैंड है सभी को सपोर्ट करता है और इसमें एसडी कार्ड का स्लॉट आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट के बारे में, जो कि आता है इसका परफॉर्मेंस। यहाँ पे जो प्रोसेसर मिलने वाला है आपको मीडियाटेक की तरफ से आने वाला डायमेंसिटी 1080 देखने को मिलेगा, जो कि काफी अच्छा प्रोसेसर है। यहाँ पे स्टेबल परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी।
आप डे टू डे एक्टिविटी के साथ साथ अच्छी खासी गेमिंग भी इस प्रोसेसर के साथ कर पाएँगे और ये स्मार्टफ़ोन आपको out of the box Android 12 के साथ आने वाला है। इसीलिए मैंने इसको नंबर फाइव पे रखा। थोड़ा पुराना हो चुका है तो आपको इसमें एंड्रॉइड 12 ही मिलने वाला है। बट यहाँ पे आपको टू ईयर का major update plus four year का सिक्योरिटी अपडेट भी देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ आपको L P D D R four X RAM type और यूएफएस टू पॉइंट टू का स्टोरेज टाइप भी यहाँ देखने को मिलेगा। और अगर मैं इसके अंततः स्कोर की बात करता हूँ तो आपको फोर लाख सेवेंटी थाउज़ेंड के करीब यहाँ अंततः स्कोर भी देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्मार्टफ़ोन की, जो कि आता है नंबर फोर पे। अगर किसी को सैमसंग का स्मार्टफ़ोन चाहिए तो आप डेफिनेटली इसको कंसीडर कर सकते हैं। Samsung A thirty four five G हालाँकि ये स्मार्टफ़ोन थोड़ा ओवर प्राइस है, मैंने आपको पहले भी मेरी वीडियो में बताया हुआ है। आपको ट्वेंटी सिक्स थाउज़ेंड की रेंज में स्मार्टफ़ोन मिलने वाला है, जो इसका बेस वेरिएंट है six one twenty eight GB वाला। अगर मैं बात करूँ इसकी डिस्प्ले की, इसमें आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का full H D plus AMOLED display देखने को मिलेगा, जो कि 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आने वाला है। हालाँकि इसका डिस्प्ले वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है, ये होना नहीं चाहिए था, यहाँ पे पंच होल डिस्प्ले मिलना चाहिए था, बट आपको वाटर ड्रॉप नॉच ही मिलने वाला है। और आप आउटडोर में भी अगर इसका यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले यहाँ देखने को मिलेगा। वन थाउज़ेंड नीट्स का आपको ब्राइटनेस लेवल यहाँ देखने को मिलेगा। और इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी यहाँ देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ आपको इन डिस्प्ले फिंगर स्कैनर भी यहाँ देखने को मिलेगा। और फेस अनलॉक जैसे फीचर के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है। डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। सैमसंग का डिस्प्ले एमोलेड डिस्प्ले है तो आपको कलर्स वगैरह यहाँ काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। अगर आप वीडियो वगैरह देखते हैं, कंटेंट वगैरह देखते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी अच्छा डिस्प्ले ये होने वाला है। अब हम बात करते हैं इसकी बैटरी की। यहाँ पे आपको 5000 थाउज़ेंड का battery plus 25 watt fast charging के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है। बट इसके बॉक्स में आपको चार्जर देखने को नहीं मिलेगा। जैसा कि सैमसंग के स्मार्टफ़ोन के साथ आजकल आपको चार्जर देखने को नहीं मिलता, आपको चार्जर अलग से परचेज करना होगा। और इसके बॉक्स में आपको type C to C charging cable देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं इसके कैमरास की। यहाँ पे आपको रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है और तीनों ही कैमरा यहाँ पे काम के दिए गए हैं। कोई टू मेगापिक्सल का आलतू फालतू कैमरा यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा ओएस के साथ आने वाला है, प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड आपको मिलने वाला है, प्लस 5 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा यहाँ देखने को मिलेगा। और अगर मैं इसके सेल्फी कैमरा की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलेगा। अगर मैं इसके रियर कैमरा की बात करूँ तो आपको रियर कैमरा से काफ़ी अच्छी फ़ोटो यहाँ देखने को मिलेगी। कलर वगैरह यहाँ आपको अच्छे देखने को मिलेंगे और स्किन टोन भी काफ़ी अच्छे से बैलेंस कर लेता है। ओवरऑल में आपको एक अच्छा कैमरा यहाँ देखने को मिलेगा। और अगर मैं इसकी सेल्फी कैमरा की बात करता हूँ तो यहाँ पे थर्टीन मेगापिक्सल के सेल्फी कैमरा से आपको डिसेंट फ़ोटो ही यहाँ देखने को मिलेगी। थोड़ी डिटेल वगैरह भी यहाँ मुझे कम देखने को मिली। और अगर मैं बात करूँ इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की, यहाँ आप रियर एंड फ्रंट दोनों कैमरा से फोर के वीडियो थर्टी एफपीएस पे रिकॉर्ड कर पाएँगे। और अगर आपको ओएस के साथ यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड करना है तो आपको टेन पे ही रिकॉर्ड करना होगा। मैं बात करता हूँ उसकी मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के बारे में। यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेगा और साउंड क्वालिटी भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी आपका अच्छा होने वाला है क्योंकि इसका एमोलेड डिस्प्ले है और आपको स्टीरियो स्पीकर इसके साथ मिलने वाले हैं। और इसके साथ साथ आपको एडिशनल जो इसमें IP67 का रेटिंग यहाँ देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपको 25 थाउज़ेंड की रेंज में I P sixty seven की रेटिंग यहाँ देखने को मिलेगी और इसमें आपको 3.5 का जैक देखने को नहीं मिलेगा। और अगर मैं इसके वेट की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 199 ग्राम के करीब अप्रोक्सीमेट यहाँ वेट देखने को मिलेगा और ये smartphone hybrid SIM card slot के साथ यहाँ आपको देखने को मिलेगा। अब मैं बात करता हूँ इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट के बारे में। यहाँ पे आपको जो प्रोसेसर मिलने वाला है मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080 ही यहाँ पे मिलने वाला है, जो कि सिक्स नैनोमीटर बेस्ड है। अगर मैं इसके अंतुतु स्कोर की बात करता हूँ तो आपको फोर लाख सेवेंटी थाउज़ेंड के करीब यहाँ अंतुतु स्कोर देखने को मिलेगा और परफॉर्मेंस इसमें भी काफ़ी स्टेबल यहाँ देखने को मिलेगी। आप डे टू डे एक्टिविटी के साथ साथ अच्छी खासी गेमिंग भी इस प्रोसेसर के साथ कर पाएँगे। और जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे यहाँ पे लगी सैमसंग की फोर ईयर का major update plus five year का सिक्योरिटी अपडेट भी यहाँ देखने को मिलेगा। और ये smartphone out of the box Android 13 के साथ आने वाला है। मींस आपको एंड्रॉइड 17 तक यहाँ पे अपडेट मिलने वाला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और अगर मैं इसके यूआई की बात करता हूँ तो आपको वन यूआई 5.1 मिलने वाला है। इसमें आपको एकदम neat and clean UI experience यहाँ देखने को मिलेगा, क्योंकि सैमसंग का यूआई है तो आपको यहाँ पे कोई ब्लोटवेयर वगैरह एड वगैरह बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। और इसमें आपको वाईफाई फाइव मिलने वाला है और ब्लूटूथ वर्जन 5.2 देखने को मिलेगा। और जैसा कि 5G smartphone है, यहाँ पे भी आपको 10 5G band का सपोर्ट देखने को मिलेगा। इंडिया में जितने भी 5G band है, सभी को ये सपोर्ट करता है। और इसके साथ साथ आपको LPDDR4X RAM type और UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप भी यहाँ देखने को मिलेगा। अगर आपको ये फोन अंडर 25,000 मिलता है अगर सेल में, तो आपके लिए डेफिनेटली काफ़ी अच्छी डील होने वाली है। अगर आपको सैमसंग का स्मार्टफ़ोन चाहिए तो डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन ये हो सकता है। इसमें आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, बट आपको वाटर ड्रॉप नॉच के साथ यहाँ मिलने वाला है, उस चीज़ को आप कंसीडर कीजिएगा। अगर मैं इसके कैमरे की बात करूँ तो कैमरा भी इसमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, बट सेल्फी कैमरा यहाँ पे आपको डिसेंट साइज़ देखने को मिलेगा। और अगर मैं बात करूँ इसके परफॉर्मेंस की, यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी और मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी यहाँ पे आपको अच्छा मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्मार्टफ़ोन की। नंबर थ्री पे हमारी लिस्ट में आता है Realme 11 Pro, आपको 24,000 की रेंज में मिलता है। और अगर आप कार्ड ऑफ़र के साथ परचेज करेंगे तो यहाँ पे आपको एडिशनल डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। और इसमें आपको थ्री वेरिएंट यहाँ देखने को मिलेंगे। जो इसका बेस वेरिएंट है वो आपको eight one twenty eight GB के साथ मिलने वाला है और eight two fifty six GB variant भी इसमें आपको मिलने वाला है और twelve two fifty six GB variant के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है। अब हम बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की। इसमें आपको 6.7 इंच का full H D plus curved OLED display देखने को मिलेगा और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी यहाँ देखने को मिलेगा। डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, कर्व्ड ओलेड डिस्प्ले, कलर्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। अगर आप वीडियो वगैरह देखते हैं, कंटेंट वगैरह ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी अच्छा डिस्प्ले यहाँ देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ आपको इन डिस्प्ले फिंगर स्कैनर भी यहाँ देखने को मिलेगा और फेस अनलॉक जैसे फीचर के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है। और इसमें आपको प्रोटेक्शन के बारे में यहाँ पे नहीं बताया गया और इसके बैक साइड में आपको वैगन लेदर डिज़ाइन यहाँ मिलने वाला है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम यहाँ पे डिज़ाइन लगने वाला है। और अगर आप आउटडोर में भी इसका यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी ब्राइट यहाँ डिस्प्ले देखने को मिलेगा, 950 नीट्स का ब्राइटनेस लेवल भी यहाँ देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसकी बैटरी की। यहाँ पे आपको 5000 थाउज़ेंड एमएएच का battery plus 67 watt fast charging का सपोर्ट देखने को मिलेगा।
बट इसके बॉक्स में आपको 80 वोट फास्ट चार्जिंग यहाँ देखने को मिलेगा और ये smartphone type A to type C charging के साथ यहाँ देखने को मिलेगा। और अगर मैं इसके चार्जिंग टाइम की बात करता हूँ तो आपको अप्रोक्सीमेट 55 मिनट यहाँ लगने वाले हैं zero to hundred full charge करने में। और इसमें आपको बैटरी बैकअप भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर आप हैवी यूज़र नहीं है तो आपको एक दिन से ज़्यादा यहाँ पे बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। तो हम बात करते हैं इसके कैमराज के बारे में। यहाँ पे आपको रियर में ड्यूल कैमरा सेटअप ही देखने को मिलेगा। 100 मेगापिक्सल का मेन कैमरा ओएस के साथ आने वाला प्लस 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस यहाँ पे देखने को मिलेगा। और अगर मैं इसके सेल्फी कैमरा की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलेगा। अगर मैं इसके रियर कैमरा की बात करता हूँ तो आपको फ़ोटोज़ यहाँ पे काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। कलर्स वगैरह यहाँ काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। डायनेमिक रेंज भी अच्छे से बैलेंस कर लेता है। इवन लो लाइट में भी आपको काफ़ी अच्छी फ़ोटोज़ देखने को मिलेगी। बट थोड़े बहुत कलर यहाँ पे बूस्ट करता है, जो कि हमने यहाँ पे नोटिस किया। और अगर मैं इसके सेल्फी कैमरा की बात करता हूँ तो इसके सेल्फी कैमरा से आपको डिसेंट फ़ोटो ही यहाँ देखने को मिलेगी। अगर मैं बात करूँ इसके वीडियो रिकॉर्डिंग की तो आप इसके रियर कैमरा से 4K video record कर पाएँगे 60 एफपीएस पे। बट अगर ओएस का आपका सपोर्ट चाहिए तो आपको 1080p पे ही रिकॉर्ड करना होगा। अगर मैं बात करूँ इसके सेल्फी कैमरा की तो इसके सेल्फी कैमरा से आप 180p पे ही रिकॉर्डिंग कर पाएँगे। वीडियोग्राफी भी आपको काफ़ी स्टेबल यहाँ देखने को मिलती है, क्योंकि इसमें ओएस आपको 1080p पे काफ़ी अच्छे से काम करता है। अब हम बात करते हैं इसके मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के बारे में। यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर मिलने वाला है, जिसकी साउंड क्वालिटी आपको डिसेंट ही मिलने वाली है। बट आपका मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस अच्छा होने वाला है, क्योंकि इसमें जो कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले है, उसमें कलर्स वगैरह आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे और स्टीरियो स्पीकर आपको इसके साथ मिलने वाला है। और इसमें आपको 3.5 का जैक यहाँ देखने को नहीं मिलेगा और इसमें नॉइस कैंसिलेशन माइक आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और जैसे कि 5G smartphone है, आपको 9 5G band का भी यहाँ सपोर्ट देखने को मिलेगा। एनएफसी आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा और एसडी कार्ड का स्लॉट भी यहाँ देखने को नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस के बारे में। यहाँ पे जो प्रोसेसर मिलने वाला है आपको मीडियाटेक की तरफ़ से आने वाला 7050 देखने को मिलेगा, जो कि सिक्स नैनोमीटर बेस्ड है। अगर मैं इसके अंततु स्कोर की बात करता हूँ तो आपको five lakh thirty five thousand के करीब अंततु स्कोर देखने को मिलता है। आप डे टू डे एक्टिविटी के साथ साथ अच्छी खासी गेमिंग भी इस प्रोसेसर के साथ कर पाएँगे। हमने लंबे टाइम तक भी इसमें गेमिंग करके देखा तो यहाँ पे आपको कोई हीटिंग इशू भी देखने को नहीं मिलता, थोड़ा बहुत वार्म ज़रूर होता है यहाँ पे, बट आपको परफॉर्मेंस काफ़ी स्टेबल यहाँ देखने को मिलेगी। इसके अलावा ये स्मार्टफ़ोन आपको out of the box Android 13 के साथ यहाँ मिलने वाला है और इसमें आपको रियलमी यूआई 4.0 देखने को मिलेगा, बट इसमें आपको ब्लोटवेयर वगैरह एड वगैरह बिल्कुल देखने को मिलेगा। बट अगर आप चाहें तो इसको डिसेबल कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसके अपडेट वगैरह की तो यहाँ पे आपको टू ईयर का major update plus three year का सिक्योरिटी अपडेट भी देखने को मिलेगा। ओवरऑल अगर मैं बात करता हूँ स्मार्टफ़ोन की, आपको डिस्प्ले काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा और बैटरी बैकअप भी इसमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी यहाँ देखने को मिलेगा और कैमरा भी इसमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, बट इसका जो सेल्फी कैमरा है उससे आपको डिसेंट फ़ोटो ही मिलने वाली है और मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी आपका अच्छा मिलने वाला है और परफॉर्मेंस भी इसमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। ओवरऑल में आपको कंप्लीट पैकेज यहाँ मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्मार्टफ़ोन की, जो कि आता है नंबर टू पे। अगर आपको लगता है नंबर टू वाला फ़ोन नंबर थ्री पे होना चाहिए था, या नंबर थ्री वाला नंबर टू पे होना चाहिए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। नंबर टू पे हमारी लिस्ट में आता है I Q Z seven pro जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। अगर मैं इसके प्राइस की बात करता हूँ, आपको ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड के करीब देखने को मिलेगा। और अगर आप कार्ड ऑफ़र के साथ परचेज करते हैं तो आपको ट्वेंटी टू थाउज़ेंड के करीब देखने को मिलता है। ट्वेंटी टू थाउज़ेंड में काफ़ी अच्छा यह स्मार्टफ़ोन लॉन्च किया है आईक्यू ने। अगर मैं इसके वेरिएंट की बात करता हूँ, यहाँ पे आपको दो ही वेरिएंट देखने को मिलेंगे। Eight one twenty eight GB देखने को मिलेगा और eight two fifty six GB variant के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है। और इसमें आपको दो कलर यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ब्लू मिलने वाला है और ब्लैक आपको देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की, इसमें आपको बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलेगा 6.78 इंच का full H D plus three D covered AMOLED display देखने को मिलता है, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आने वाला है। और अगर आप आउटडोर में भी इसका यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिलेगा। 1300 नीट्स का यहाँ ब्राइटनेस लेवल भी देखने को मिलता है। डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। कलर्स वगैरह भी आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। अगर आप वीडियो वगैरह देखते हैं, कंटेंट वगैरह ज़्यादा कंज्यूम करते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए काफ़ी अच्छा डिस्प्ले होने वाला है ये। और इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगर स्कैनर भी यहाँ देखने को मिलता है और फेस अनलॉक जैसे फीचर के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है। और इसमें आपको बेजल्स भी काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। इसके बैक साइड में आपको ग्लास बैक यहाँ मिलने वाली है। इसका डिज़ाइन एंड बिल्ड तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रीमियम लगने वाला है। और इसकी थिकनेस की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी थिन है ये। सेवन पॉइंट थ्री सिक्स एमएम का आपको थिकनेस देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं इसकी बैटरी के बारे में। यहाँ पे आपको 4600 mAh का बैटरी मिलने वाला है। 5000 mAh हो सकता था, बट यहाँ पे काफ़ी स्लिम आपको फ़ोन देखने को मिलेगा, इसीलिए आपको 4600 mAh का बैटरी यहाँ देखने को मिलेगा। प्लस 66 वोट फास्ट चार्जिंग के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है। और इसके साथ साथ आपको type A to type C charging cable भी देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं इसके कैमराज के बारे में। यहाँ पे भी आपको रियर में ड्यूल कैमरा सेटअप ही देखने को मिलेगा। 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा यहाँ मिलने वाला है, सैमसंग का सेंसर है, प्लस टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर भी देखने को मिलेगा। और इसमें आपको ओईएस का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको देखने को नहीं मिलेगा। और अगर मैं बात करूँ इसके सेल्फी कैमरा की, यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ इसके रियर कैमरा की, यहाँ पे आपको डिटेल वगैरह काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। काफ़ी इंप्रूवमेंट किया आईक्यू ने यहाँ पे। डायनेमिक रेंज भी काफ़ी अच्छे से बैलेंस करता है। इवन लो लाइट में भी आपको काफ़ी अच्छी फ़ोटो यहाँ देखने को मिलेगी। इसमें जो आपको ओरा लाइट मिलने वाली है, उससे आपको काफ़ी अच्छी फ़ोटो यहाँ मिलने वाली है। अगर आप नाइट में क्लिक करते हैं और अंधेरे में भी क्लिक करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट यहाँ देखने को मिलेंगे। अगर मैं बात करूँ इसकी सेल्फी कैमरा की, तो सेल्फी कैमरा से भी आपको काफ़ी अच्छी फ़ोटो यहाँ देखने को मिलेगी। अगर मैं इसके वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करता हूँ तो आप रियर कैमरा से 4K वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाएँगे 30 एफपीएस पे। और अगर मैं फ्रंट कैमरे से बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 1080p ही रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगी। वीडियोग्राफी भी आपको काफ़ी स्टेबल यहाँ देखने को मिलती है, क्योंकि इसमें आपको OIS and EAS का सपोर्ट देखने को मिलेगा, बट आपको 1080p पे ही रिकॉर्ड करना होगा। अब हम बात करते हैं इसके मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के बारे में। यहाँ पे आपको सिंगल स्पीकर ही देखने को मिलेगा। इसकी साउंड क्वालिटी आपको काफ़ी डिसेंट सी देखने को मिलेगी और 3.5 का जैक यहाँ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। और आपको ड्यूल नैनो सिम कार्ड का ऑप्शन ही यहाँ देखने को मिलेगा। एसडी कार्ड का स्लॉट यहाँ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। और अगर मैं इसके वेट की बात करता हूँ तो काफ़ी लाइट वेट है ये। आपको 170 फोर ग्राम के करीब अप्रोक्सीमेट यहाँ वेट देखने को मिलेगा। जैसा कि फाइव स्मार्टफ़ोन है, आपको टेन फाइव बैंड का भी यहाँ सपोर्ट देखने को मिलेगा। इंडिया में जितने भी फाइव बैंड है, सभी को सपोर्ट करता है। वाईफाई सिक्स आपको मिलने वाला है और ब्लूटूथ वर्जन 5.3 यहाँ पे लेटेस्ट देखने को मिलेगा और एनएफसी का सपोर्ट यहाँ देखने को नहीं मिलेगा और इसके साथ साथ आपको IP52 की रेटिंग भी यहाँ देखने को मिलेगी। अब हम बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस के बारे में। यहाँ पे जो प्रोसेसर मिलने वाला है वो काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पे मिलने वाला है, क्योंकि आईक्यू का स्मार्टफ़ोन है, आपको परफॉर्मेंस तो यहाँ पे डेफिनेटली काफ़ी अच्छी ही देखने को मिलेगी। इसमें आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 देखने को मिलता है, जो कि फोर नैनोमीटर बेस्ड है, आपको 22,000 की रेंज में फोर नैनोमीटर बेस्ड वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है। अगर मैं इसके अंतुतु स्कोर की बात करता हूँ तो आपको seven lakh twenty one thousand के करीब यहाँ अंतुतु स्कोर देखने को मिलता है। अगर आपको परफॉर्मेंस के लिए स्मार्टफ़ोन चाहिए तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छी आपके लिए डील होने वाली है। आप डे टू डे एक्टिविटी के साथ साथ अच्छी खासी गेमिंग भी इसमें कर पाएँगे और एचडीआर गेमिंग भी इसमें कर पाएँगे, क्योंकि इसका डिस्प्ले टेन बिट डिस्प्ले है और आप लंबे टाइम तक भी इसमें गेमिंग करते हैं तो काफ़ी स्टेबल आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ आपको LPDDR four X RAM type और यूएफएस 2.2 का स्टोरेज टाइप भी यहाँ देखने को मिलेगा। और इसमें आपको एंड्रॉइड 13 यहाँ देखने को मिलेगा और फन टच ओएस 13 भी यहाँ देखने को मिलेगा और इसमें आपको ब्लोटवेयर वगैरह एड वगैरह यहाँ भी देखने को मिलेगा, जिसका आप चाहें तो डिसेबल कर सकते हैं। और टू ईयर का major update plus three year का सिक्योरिटी अपडेट यहाँ भी देखने को मिलेगा। ओवरऑल अगर मैं बात करता हूँ स्मार्टफ़ोन की, आपको डिज़ाइन एंड बिल्ड तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रीमियम मिलने वाला है। और डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आपको कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है और बैटरी भी यहाँ पे अच्छा मिलने वाला है और कैमरा भी इसमें अच्छा देखने को मिलेगा। और अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस तो टॉप नॉच मिलने वाली है, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ आपको देखने को मिलेगी। परफॉर्मेंस की वजह से हमने इसको नंबर टू पे रखा। ओवरऑल में इसमें और चीज़ें भी आपको काफ़ी बैलेंस टाइप की मिलती है और इसका प्राइस जो है ट्वेंटी टू थाउज़ेंड में आपको वैल्यू फॉर मनी ये स्मार्टफ़ोन मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं हमारी लिस्ट के लास्ट स्मार्टफ़ोन की, जो कि आता है नंबर वन पे। अगर आपको लगता है कोई फ़ोन नंबर थ्री वाला फोर पे या फोर वाला थ्री पे कहीं भी होना चाहिए था, आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कोई भी फ़ोन इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। नंबर वन पे हमारी लिस्ट में आता है one plus Nord C three five G smartphone, जो कि अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था। अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ ट्वेंटी सेवन थाउज़ेंड के करीब मिलता है, बट आपको कार्ड ऑफ़र के साथ ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड के करीब इजिली मिल जाता है। और अगर मैं इसके वेरिएंट की बात करता हूँ, यहाँ पे आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, eight one twenty eight GB के साथ ये फ़ोन आने वाला है और twelve two fifty six GB variant के साथ ये स्मार्टफ़ोन देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की, यहाँ पे आपको कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले ही चाहिए तो आपको Realme 11 Pro या फिर iQOO G7 Pro की तरफ़ ही जाना होगा। यहाँ पे आपको फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलेगा, 6.7 इंच का full HD plus AMOLED display देखने को मिलता है, जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आने वाला है। और अगर आप आउटडोर में भी इसका यूज़ करते हो तो आपको काफ़ी ब्राइट डिस्प्ले देखने को मिलता है। 950 निट्स का ब्राइटनेस लेवल यहाँ भी आपको देखने को मिलेगा। डिस्प्ले आपको नो डाउट काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। कलर्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। अगर आप वीडियो वगैरह देखते हैं, कंटेंट वगैरह देखते हैं तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा डिस्प्ले आपके लिए होने वाला है। और इसमें आपको H D R ten plus का भी यहाँ सपोर्ट देखने को मिलेगा, बट यहाँ पे स्क्रीन पे प्रोटेक्शन के बारे में ऐसा कुछ नहीं बताया गया।
और इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगर स्कैनर भी यहाँ मिलने वाला है और फेस अनलॉक जैसे फीचर के साथ ये स्मार्टफ़ोन देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसकी बैटरी की। यहाँ पे आपको 5000 थाउज़ेंड का battery plus 80 watt fast charging के साथ ये स्मार्टफ़ोन आने वाला है और इसके बॉक्स में आपको type A to type C charging cable भी देखने को मिलेगी। बैटरी बैकअप भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा और यहाँ पे चार्जिंग स्पीड तो 80 वोट है ही तो आपको चार्जिंग स्पीड में भी कोई इश्यू देखने को नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसके कैमरा की। आपको रियर में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा ओएस के साथ आने वाला है, प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसलिए मैंने इसको नंबर वन पे रखा। यहाँ पे सारी चीज़ें बैलेंस आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा भी देखने को मिलता है, प्लस टू मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा भी देखने को मिलेगा। अगर मैं इसके सेल्फी कैमरा की बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलेगा। अगर मैं इसके रियर कैमरा की बात करता हूँ तो आपको काफ़ी अच्छी फ़ोटो यहाँ देखने को मिलती है। कलर वगैरह भी यहाँ अच्छे देखने को मिलते हैं और डायनेमिक रेंज भी काफ़ी अच्छे से बैलेंस कर लेता है। इवन लो लाइट में भी आपको काफ़ी अच्छी फ़ोटो यहाँ देखने को मिलेगी। अगर मैं इसके सेल्फी कैमरा की बात करता हूँ तो आपको सेल्फी कैमरा से भी काफ़ी अच्छी फ़ोटो यहाँ देखने को मिलेगी। और अगर मैं इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करता हूँ तो आप फोर के वीडियो भी रिकॉर्ड कर पाएँगे इसके रियर कैमरा से। और अगर मैं फ्रंट कैमरा से बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको 1080p पे ही रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगी। और अगर आपको ओईएस का यहाँ पे सपोर्ट चाहिए तो आपको यहाँ पे 1080p पे ही रिकॉर्डिंग करना होगा। अब हम बात करते हैं इसके मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस के बारे में। यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है, जिसकी साउंड क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी और डोल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी आपका अच्छा होने वाला है, क्योंकि आपको एमोलेड डिस्प्ले के साथ साथ स्टीरियो स्पीकर भी यहाँ देखने को मिलता है। और अगर मैं इसके वेट की बात करता हूँ तो आपको अप्रोक्सीमेट 184 ग्राम के करीब यहाँ वेट देखने को मिलेगा और इसके साथ साथ आपको IP54 की रेटिंग भी यहाँ देखने को मिलेगी। 3.5 का जैक यहाँ देखने को नहीं मिलेगा और आईआर ब्लास्टर इस बार आपको इसमें देखने को मिलेगा और इसमें आपको हाइब्रिड सिम कार्ड स्लॉट भी यहाँ देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस के बारे में। यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन 782G देखने को मिलता है जो कि 6 नैनोमीटर बेस्ड है। अगर मैं इसके अंततः स्कोर की बात करता हूँ तो आपको सेवन लाख के करीब अप्रोक्सीमेट या अंततः स्कोर देखने को मिलता है। परफॉर्मेंस आपको काफ़ी स्टेबल यहाँ देखने को मिलती है। काफ़ी पावर एफिशिएंट है ये प्रोसेसर। अगर आप लंबे टाइम तक भी इसमें गेमिंग करते हैं तो आपको स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस यहाँ देखने को मिलता है। कोई हीटिंग इश्यू यहाँ देखने को नहीं मिलेगा। और इसमें आपको out of the box Android 13 यहाँ देखने को मिलता है। और इसके साथ साथ यूआई की अगर मैं बात करता हूँ तो ऑक्सीजन ओएस 13.1 देखने को मिलता है। काफ़ी neat and clean UI experience यहाँ आपको देखने को मिलता है। और इसमें आपको टू ईयर का major update plus three year का सिक्योरिटी अपडेट भी देखने को मिलता है। कोई ब्लोटवेयर वगैरह एड वगैरह थर्ड पार्टी ऐप यहाँ देखने को नहीं मिलेगी। और इसके साथ साथ आपको LPDDR four X RAM type और यूएफएस 3.1 का स्टोरेज टाइप भी देखने को मिलेगा। अगर मैं इसके कनेक्टिविटी की बात करता हूँ, जैसे कि फाइव स्मार्टफ़ोन है तो आपको नाइन फाइव बैंड का भी यहाँ सपोर्ट देखने को मिलता है। इंडिया में जितने भी फाइव बैंड है, सभी को सपोर्ट करता है। और ब्लूटूथ वर्जन 5.2 मिलने वाला है वाईफाई सिक्स इसमें मिलने वाला है। और इसके अलावा एफएम रेडियो आपको देखने को नहीं मिलेगा। अलर्ट स्लाइडर भी यहाँ देखने को नहीं मिलेगा और एनएफसी का सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा।
ओवरऑल अगर मैं बात करूं इस फोन की, आपको डिस्प्ले काफी अच्छा देखने को मिलता है, एमोलेड डिस्प्ले है और बैटरी भी यहाँ पे अच्छा मिलने वाला है, आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलता है और मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस भी आपका अच्छा होने वाला है और कैमरा भी इसमें अच्छा मिलने वाला है, आपको अल्ट्रा वाइड वगैरह भी यहाँ देखने को मिलेगा। और अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो आपको परफॉर्मेंस भी काफी अच्छी देखने को मिलती है, काफी स्टेबल प्रोसेसर इसमें आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की रेंज में कंप्लीट पैकेज चाहिए तो डेफिनेटली आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। अदरवाइज आप टॉप फाइव फाइव जी स्मार्टफोन जो मैंने बताए हैं उनमें से आप कोई भी स्मार्टफोन अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कंसीडर कर सकते हैं। एक और फोन इस लिस्ट में होना चाहिए था, बट हमने Poco X5 Pro 5G को ब्रांड करके यहाँ पे थोड़ा सा आउट किया। अदरवाइज वो फोन जो है मतलब आपको जो प्रोसेसर मिलता है उसमें और जो कैमरा मिलता है उसमें ओवरऑल में आपको एक ट्वेंटी थाउजेंड में कंप्लीट पैकेज वहां भी मिलने वाला है। अगर आपको पोको एज ए ब्रांड कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप डेफिनेटली उसको भी कंसीडर कर सकते हैं, वो भी काफी अच्छा स्मार्टफोन है। ओके दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope मैंने आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर कर दिए होंगे। स्टिल अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। काफी मेहनत लगती है, काफी रिसर्च के बाद मैंने ये टॉप फाइव फोन आपके लिए सिलेक्ट किए हैं। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं ऐसी और वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट कीजिए।